हलो एव्रीवाइन वेल्कम टू मैं चानल क्विक्फिक्स इंडिया मेरा नाम है रवी चंदर रना दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले बेस्ट आर फोर के टीम ड्यूग डॉमिनर निंजा 300 बेनली 300 और अपाचे 310 और ब्यम्ड़ी जीएस 310R इस सारी पारे में बात करेंगे अगर आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं कर रहे हो तो प्लीज जाके फॉलो किजिए हमारा इंस्टाग्राम आइडिया क्विक्फिक्स इंडिया जहां पर हम लोग काफी सुपर बाइक रिलेटेड स्टोरी और नॉलेज अपलेट करते रहत दोस्तो अभी आपको लगता होगा कि रवी भाई मुझे बताएंगे यह बेस्ट टायर है और मैं जाके फिट कर दूँगा वैसा नहीं है दोस्तो बेस्ट टायर क्या होता है बेस्ट यह होता है राइडिंग कमफर्ट आपको अच्छी मिले आप कौन से कंडिशन में गाड दोस्तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले है मेटजलर स्पोर्ट टेक इंट्राक एमफाइव पिर्याली डियाब्रोसो टू और पिर्यली स्कॉर्पियन रैली एस्टियार और यह जो टायर है दोस्तो यह है अपोलो टायर का अलफा एच वन सो यह सारे टायर जो है इस बिल्टेट रैडियल टायर है दो टायिक के कंपाउंड होता है एक कंपाउंड होता है जिरो डिक्री स्टील बेल्ल टायर और एक होता है अगे-्षाफ देख सकते हैं यहां पर आयर से इस्टेव यह तो ह्याब working दीख रहा है यह collaboration लेवल सुपर बाइक सो एंट्री लेवल में दोस्तों हमेशा आप देख सकते हो नींजा 300 का यूज होता है BMW ने दोस्तों G310 R निकाला है आप देख सकते हो KTM का Duke 390 है आप देख सकते हो Benelli का 300 है लेवल सुपर बाइक सो काफी लोग जो बिगिनर्स होते है उनको टायर का इतना अच्छा नॉलेज नहीं होता है काफी सुपर बाइकर मुझे पुछते रवी भाई इतने क्यों पैटन्स कंपनी बनाती अलग-अलग आप देख सकते हो यहाँ पर पिरेली का एक Diablo 2 है इसमें H-rated भी आता है W-rated भी आता है यहाँ पर पिरेली का एक अलग पैटन है तो दोस्तों एक लेमेन के लिए मैं एक्जांपल देना जाओंगा आप जैसा formal wear पहनते हैं तो formal के लिए formal shoes होता है है sports के लिए sport shoes होता है आप अगर trekking कर रहे हो तो tracking के लिए tracking shoes होता है आप क्रिकेटर हो उसका shoes अलग है आप अगर footballer ओसका शूज अलग है आप ट्रेकिंग भी जा रहे हो तो आपको grip अलग अलग चाहिए होती है आप cricket खेल रहे हैं आप baller हो तो तो कोई अलग ग्रीब चीए होती है तो यह सारे जो शूज है वो अलग है तो वैसे ही दोस्तों यह जितने भी टायर्स है अलग-अलग रोट कंडिशन के लिए बना है अलग-अलग परपस के लिए बना है तो वीडियो की शुरुआत करते है मेटजलर M5 से यह जो है वो एक sport tech interact टायर है काफी अच्छा टायर है sports category के लिए यह जो टायर है दोस्तों इस यह फ्रन टायर है 110 70 17 जो की single compound में बना हुआ है आप यहाँ पर दोस्तों इसके trade डेक सकते trade में काफी ज्यादा यह lines जो दिख रही है आपको यह काफी अच्छा water evacuation करती है जिससे आपको कच्छा wet grip मिलेगा M5 के अंदर दोस्तों मेटजलर ने silica का use किया है silica जो compound है दोस्तों काफी beneficial है आपको wet breaking के लिए आप अगर weather condition में गाड़ी चला रहे हो अच्छा breaking मिलता है आपको अच्छी grip मिलती है रिय टायर की दोस्तों बात करते है जो कि zero degree steel belt radial टायर है जो dual compound में बनके आता है आप यहाँ पे देख सकते हो काफी aggressive trade designing है यह जो spikes दिख रहे है यहाँ पे यह काफी water evacuation के लिए कि दोस्तों काफी मददगार होते है एक चीज मे पर पर आप cornering कर रहे हो इससे आपको पता चलता है आपके अगर टायर में fine number नहीं दिख रहा है that means अगर पूरा washout हुआ है that means आप काफी lean angle में गाड़ी चला रहे है काफी दोस्तों करते है कि कि कितने lean angle पर गाड़ी चला सकते है तो यहाँ पर पता चल सकता है कि आपने आप अगर five पे चला रहे हो तो यह थोड़े time पर यहाँ पर washout हो जाएगा आप यहाँ पर elephant का एक mark देख सकते हो यह भी एक trade wear indicator का काम करता है काफी लोग bikers लोग इसे कहते है burn the elephant मतलब full lean angle में गाड़ी चलाना जो कि एक बहतरीन चीज है trade wear indicator के इसमें टायर का जो finishing है काफ टूरिंग करना चाहते हो आप अगर इसे track पे चलाना चाहते हो तो यह टायर काफी अच्छा परफॉर्म करेगा dual compound tire है middle portion जो उसके medium hard compound होता है shoulders जो होते हैं इसके soft compound होते हैं जबी आप lean angle में मतलब जबी भी cornering करते हो आप so cornering के time पे soft compound जो road की shape की सबसे दोस्तों वो mold हो जाता है जिसे contact patch अच्छा रहता है corner में जो steel belts होते काफी अच्छे tightly wound है काफी कम space रखा है steel belts में उससे काफी अच्छी grip मिलेंगी आपको so बहुत अच्छा tire है यह अगर आप cornering करना चाहते हो उसलिए इस tire के life के बार में बात करेंगे दोस्तों tire का life है 8-15,000 km है tire का life जो depend होता है दोस्तों कौन से road condition में आप ride करते हो आपका riding style कैसा है आपका riding style अगर harsh है आपका road condition अच्छा नहीं रहेगा तो life हमेशा कम मिलेंगे दोस्तों आप बात करते है पिरेल यह Diablo 2 की काफी aggressive trade designing tire के अंदर कमदी ने दी है आप यह आप यह front tire है यह front tire को देख सकते है काफी अच्छा aggressive trade designing दिया है जो trades यहाँ पे दीख रहे है यह काफी अच्छा water evacuation का काम करते है Diablo 2 दोस्तों racing भी यूज होता था चार साल पहले आज आप उससे street bikes में या super bikes में भी उससे install कर सकते हो एक तक rear tire के बारे में बात करते है दोस्तों rear tire जो है यह dual compound tire है middle portion का जो rubber का quality है अलग है और edges पे जो rubber यूज किया है वो अलग है middle में इसलिए दोस्तों rubber अलग यूज किया है क्योंकि आप mostly जब गाड़ी चलाते हो यह यही patch ज़्यादा यूज होता है जिससे life आपको ज़्यादा मिलेगा टायर का काफी लोग कहते है कि यह बहुत soft compound tire है यह दोस्तों soft compound नहीं है medium hard compound होता है middle में और soft जो होता है वो होता है corner में जिससे काफी stability handling आपको मिलती है और जबी भी आप cornering करते हो काफी ज़्यादा stability और grip आपको cornering के वक्त मिलती है दोस्तों अब आप दोस्तों के speed में गाड़ी चलाते हो आपको braking की ज़रूद होती है काफी ज्यादा grip की ज़रूद होती है तो यह टायर यह काफी अच्छा perform करता है high speed के उपर दोस्तों आप बात करते pirelli scorpion rally str के बारे में str जो है यह काफी high-end गडियों में high-end adventure touring bikes में लगके आता है bmw, gs200, tram tiger इस सारी bike के लिए दोस्तों इस pattern में tires available है यह जो tire की बात कर रहे है काफी अच्छे perform करेंगे touring के लिए और off-roading destination के लिए यह जो tire का आप देख सकते हैं यह front tire है दोस्तों इसके जो block patterns है काफी aggressive trade designing है आप यहाँ पर देख सकते हो जो यह blocks है यह काफी अच्छे perform करेंगे gravels के अंदर आप अगर sand में चलाते हो तो काफी अच्छा perform करेंगे साथी साथ आप देख सकते हैं यहाँ पे flat patch है यह काफी अच्छा perform करेगा अगर आप touring भी कर रहे है तो अगर आप touring भी ज्यादा करते हो यह weekend ride भी करते हो उसलिए भी 0 degree steel belt radial tire में बना हुआ है और काफी better in tire मुझे लगा है आपको बताना चाहिए rear tire का भी जो design देख सकते हो दोस्तों आप अगर इसे थोड़ा बहुत cornering भी करना चाहते हो तो cornering भी कर सकते हो यह high performance based tire है जो tread blocks देख रहे है दोस्तों यह जो tread blocks है यह काफी अच्छे perform करेंगे अगर आप off-roading destination के लिए अगर आप gravels में भी गाड़ी चलाते हो तो काफी अच्छा grip मिलेगा उसके अंदर बहुत बेटर इन tire है अगर आप duke 390 में डालना चाहते हो या फिर अगर आप बेनली 300 में डालना चाहते हो तो काफी अच्छा tire है डॉमिनर में भी इसे यूज कर सकते हो क्योंकि बहुत अच्छा एक aggressive trade designing पिरिली ने बना है अब दोस्तों देखते है जो हम इंडिया का पहली company जिसने steel belted radial tire बना है वो है अफोलो alpha h1 काफी better in tire है काफी अच्छा finishing इसके उपर दिया है आप इसका trade wear देख सकते हो काफी अच्छी aggressive trade designing है यहाँ पर यह जो spikes दिख रहे है आपको यह जो grooves दिख रहे है यह grooves है यह water evacuation का काम करते है यहाँ पर दोस्तों मुझे इसका समझ में नहीं है कि यह छोटे-छोटे grooves क्यों दिये कंपनी ने लेकिन आप देख सकते हो यह बोसली cornering के लिए ही दिया है कि जिससे आपको grip ज्यादा मिले hydro planning create ना हो है इस quality wise देखेंगे तो finishing काफी अच्छा दिया है काफी अच्छा मुझे लगता है यह तूरिंग के लिए रहेगा और sports के लिए रहेगा दोस्ता आपको बताना जाओंगा जबी कोई भी कमपनी टायर बनाती है तो competitor उस टायर को यूज करते है compare करने के लिए उनके खुद के प्रोड़क के साथ में सो मेट्जलर ने भी जर्मनी में दोस्तो रेस के उपर इस टायर को टेस्ट किया है काफी अच्छा performance उनको भी मिला है compound की बात करते हैं दोस्तो जिसके अंदर zero degree steel belts का यूज किया है जो की पहली इंडिया की company है जिसने zero degree steel belt radial bike का टायर बना है काफी अच्छा टायर है काफी aggressive trade designing है front tire जो है वो single compound में है और rear tire की दोस्तो बात करते है rear tire भी देख सकते हो काफी aggressive trade designing company ने बना है यह देखो यह जो grooves दिख रहे है यह काफी अच्छे grooves दिख रहे है काफी अच्छा water evacuation इसमें से होना चाहिए मेरे कह हिसाब से यह जो दोस्तो मुझे जो यहां पर जो design दिख रही है यह मुझे समझ में नहीं आई यह किसलिए company ने दिए है लेकिन यह mostly I think यह जब आप cornering करते हो जिसके अंदर काफी अच्छा grip देने के लिए यह बनाई है काफी लोगों का mindset होता है दोस्तों कि flat tire रहेगा तो grip अच्छी नहीं मिलेंगी वह गलत होता है tire का compound कौन सा use हुआ है उसके उपर भी depend करता है I think company ने यहां पर silica का भी use किया है यह wet weather condition में भी काफी अच्छा perform करेगा speed index की बात करते दोस्तों speed index में company ने w rated tire बना है जो की 270 के speed से आप उसे चला सकते हो काफी aggressive tire designing है यहां पे आप जो देख सकते हो Apollo यहां लिका है जो की आप trade wear indicator का का काम करेगा अगर आप lean angle में चलाते हो तो यह wash out हो जाएगा दोस्तों हम ऐसी अच्छे अच्छे वीडियो पे काम कर रहे है ऐसी अच्छे अच्छी informative वीडियो बना रहे है अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है तो please like कर दीजिए आपने अगर हमारे चानल को दोस्तों subscribe नहीं किया है तो please जाके subscribe कर लीजिए बाजू में दोस्तों एक bell icon दिया है उसे भी प्रेस कर लीजिए तो सारे वीडियो का notification आपको सबसे पहले आएगा riders please wear helmet, driver please wear seatbelt, keep the road clean, keep the road safe, keep the city clean, thank you